अल्दो आप में से बहुत से लोग Mercedes की नई GLC के बहुत से वीडियो देख चुके होंगे लेकिन जो हमने वर्जिन पहले चलाया था वो था इसका पेट्रोल वर्जिन लेकिन आज हमारे साथ है इसका 220D वर्जिन याने की डीजल अफ़तार इस नई Mercedes Benz GLC का आज हमारे साथ है तो changes के बारे में संशित में बात करेंगे लेकिन overall वीडियो का जो main focus रहने वाला है वो इसके drive को लेके इसके diesel engine के performance को लेकर रहने वाला है और किस तरह की handling और किस तरह का comfort इस Mercedes की GLC 220D के साथ देखने को मिल रहा है इस सभी के बारे में बात करने वाला हूँ मैं आपसे इस वीडियो में और वीडियो के हैंप में बात करेंगे हमेशा की तरह तीन धासू और तीन नौर्स धासू विलमेंस क्या दगे मुझे इस Mercedes की All New GLC के पारे मिन नमसकार स्वागरेब सभी के ताइम्स ड्राइब के इस वीडियो में मैं हूँ Ankur Taneja चिरुबात करते हैं इस वीडियो अब डीजल एंजिन जो है इस GLC में माइल्ड हैविड टेक्नालजी के साथ आता है तो शुरुवात पहले करते हैं इसके ओवरॉल परफर्फर्मेंस की साथ देखने को में में मिल रहा है ओर रॉल ड्राइब किस तरह की इस Jayle Award के से इस GLC अंजिन के साथ देखने को मिल रही है बात करते हैं अब इस मर्सेरी बेंस के गिल्शी 240ड के परफर्फर्मेंस के बारे में तो पार फिगर्स की बात करूं अब starter generator वाला feature इसमें दिया गया है तो वो भी एक additional power इसमें provide करता है around 23 bhp के आसपास power increase बहाँ देखने को मिलता है और around 200 newton meter के आसपास hard exploration में वहाँ पर power increase आपको इस Mercedes-Benz के GLC to continue में देखने को मिलेगा overall power figures की बात करो तो 194 bhp power है max torque जो generate होता है इस engine से वो है 440 newton meters का overall drive की बात करो तो initial phase से ही गाड़ी पहले से जादा शान्त महसूस होती है जो overall noise levels है वो पहले से better मुझे लगता है contain करें गए है वहाँ पर improved ये Mercedes-Benz की GLC obviously पहले के मुकाबले महसूस होती है शुरुआत से ही acceleration जो है initial stage से ही अच्छा लेखनी की मिलता है power delivery जो है शुरुआत में ही काफी अच्छा है लेकिन जो mid range है वहाँ पर भी अच्छा खासा power इस Mercedes-Benz की GLC में लेखनी की मिलता है इस 221D version में तो city और highway दोनों महौल के साफ से मुझे लगता है power जो है ample है और दोनों ही महौल में आपको किसी भी situation में power की कमी इस Mercedes-Benz की GLC तूटो डीडी से महसूस नहीं होगी तो ये मामला मुझे काफी sorted in terms of power and torque इस गाड़ी में in terms of drive महसूस हुआ city और highway दोनों की drive के दोरान फिर और बात करें जो cabin feel है comfort है वो भी काफी अच्छा है seats का hold काफी अच्छा है suspension setup जो है वो थोड़ा साफ को stiffer एंट पर महसूस होगा है and also इस पे जो है air suspension की कमी आपको खलेगी Mercedes की और गाड़ी में अमने देखा है लेकिन यहाँ पर इस GLC में वो air suspension वाला feature मिसिंग है so in case आप उस तरह का comfort expect कर रहे थे कि mode change होगे तो उस तरह suspension की टूनिग भी automatically change होगी तो वो वाला aspect आपको यहाँ पर इसमें मिसिंग हो मिलेगा तो अबर और ड्राइव के साफ से बाग करूं अब फटा फट बात थोड़े बहुत changes जो major changes होगे उनकी कर लेते हैं तो front में सबसे पहले आपको face इसका बदलाव दखेगा नया grill है ने अम मसलीस का यह 30 star logo यहाँ देखने को मिल रहा है और नीचे जो है आपको इसके bumper में chrome inserts देखने को मिल जाएंगे और काफी chrome का इस्तमाल गाड़ी में आपको throughout front side rear में देखने को मिलेगा नए headlamp इसमें दिये गए हैं जो की adaptive headlamp technology के साथ आते हैं and alloy wheels का design भी यहाँ पर कुछ आपको बदला हुआ देखने को इसमें मिलने वाला है 19-inch KVs दिये गए हैं नीचे के तरफ आपको foot boat देखने को मिल जाएगा chrome का element आपको इसके windows के आसपास दिया गया है पीछे आएं तो यहाँ पर भी आपको tail light का design थोड़ा बदला हुआ देखने को मिलने वाला है and in terms of length and all, गाड़ी पहले से थोड़ी लंबी हुई है, इसका सोड़ा सा wheelbase भी बढ़ा है and also it gets this massive 620 liters of boot space अब बाकी Mercedes की गाड़ी के मुकाबले एक जो benefit यहाँ पे इसमें देखने को मिलता है GLC में इसका जो spare tire है, वो आपको यहाँ पे नीची compartment दिया हो है, उसमें वहाँ पे अलग से उसकी जगा बनाई गई है and इसका मतलब यह है कि जो boot space है, completely आपको आपके luggage के लिए मिलता है जोई spare tire अलग से वो space occupy नहीं करेगा आपके boot के अंदर तो यह एक benefit यहाँ पे है and जो loading lip है, वो भी काफी flat है, तो समान, रखना, उतारना काफी easy यहाँ पर GLC में हो जाता है also, it gets this powered tailgate, जलते हैं अंदर, किस तरह के changes अंदर होए हैं, फटावट में की बात, करते हैं अब अंदर के अविन की बात करें, तो यहाँ पे आपको इस Mate 11.9 इंच का वर्टिकल स्क्रीन मिलता है, काफी intuitive है, responsive है and overall जो ले आउट है, वो भी काफी अच्छा देखने को मल रहा है पीचे की तरफ आएं, तो यहाँ पे एक carbon fiber field दिया गया है, अंदर इसके दो cup holders, wireless charging, USB-C charging point, वगयरा देखने को मिल जाते हैं and also armrest यहाँ पे दिया गया, इसमें भी आपको USB-C charging points देखने को मिल जाते हैं, screen जो है instrument cluster की वो आपको 12.3 इंच की समें देखने को मिल जाते हैं, same Mercedes वाला layout है, आपको भाकी गाडियों में देखने को मिलता है, वैसा ही layout है, वैसा ही layout है, इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, आ legit sales, I don't think, Indian weather के साब से कोई काम की साविच हो सकती हैं, also इसमें आपको मसाच C's का option भी नहीं मिलता है, जो I think पहने वाली जनरेशन में यहाँ पर, इस GLC में आता था, तो यहाँ पर वो feature भी आपको मिलने वाला है, but overall, जो interior है, उसका layout है काफी premium है, जिसकरा के patterns आपको देख है, और यहाँ पर भी soft touch leather stitch देखने को आपको इसके dashboard में मिल जाता है, and steering controls भी आपको different देखने को मिलेंगे पहले के मुकाबले, and यहाँ पर एक छोटा सा issue जो मुझे मैसूस होता है, जो Mercedes के अब सभी गाडियों में इस तरह के touch controls आ रहे हैं steering पर, ड्राइब करते वक्त कभी अब बात करते हैं, तीन धासू और तीन नॉटस धासू elements के आलागे मुझे मुझे इस Mercedes की GLC के पारे में तो पहले बात करते हैं, नॉटसू धासू elements के इसमें पहला है, इसमें आपको cool seat का options नहीं मिलता है, जबकि आपको heated seat का option दिया गया है, front two seats के लिए, जो मुझे लग दूसरा, नॉटस धासू element है, वो है, इसमें मसाज seat का option नहीं दिया गया है, पहले आता था, लेकिन अब नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे वो फीचर भी आपको missing देखने को मिलने वाला है, तिन तीसरा, नॉटस धासू element, जो मुझे इसमें लगा है, Mercedes की और राडियो मे जो ले आउट है, स्क्रीन वगेरा का, जो डैशपूर्ट का ले आउट है, काफी प्रीमियम फील वो ज़रूर तेता है, दूसरा, धासू element जो मुझे इसके बारे में लगा है, वो है, इसके अन्वेच लेवल्स, डीजल एंजन होने के बावजूद भी, जो नॉइस लेव पॉर्मेंस, पावर डिलिवरी, डॉक, शुरुवात से ही काफी अच्छा इस मरसरीज की जीलसी की रूटिटी में देखने को मिलता है, तो अवराल ड्राइव, परफॉर्मेंस और हैंडलिंग के हिसाब से, ये मरसरीज की जीलसी रूटिटी डी काफी सौर्टिट मुझे महसूस हुई थ्रूआउट दर ड्राइव, अब अब एसा पैकेज इस गाड़ी की बात करें, तो वहाँ पर मुझे लगता है कुछ देखते हों मिलती है, वेंटलेट कूल सीज का उप्शन इसमें नहीं है, मसाच सीज का उप्शन इंकेस आब एक्शिट कर रहे हैं वो भी इसमें देखते हो नहीं मिलता है, एसी के लिए फिजिगल कंट्रोल की कमी हुझे, इसकी ड्राइव के दराण मैसूस हूँ हाला कि इसमें जो स्क्रीन दिया गया है, वर्टिकल स्क्रीन, वहाँ पर जो है, थूआउट आपको एसी के वो आइकन इसकी स्क्रीन पर देखने को मिलेंगे, लेकिन फिजिगल बटन वाला मामला अगर होता तो ड्राइव के दराण थूड़ा ओर कंविनेंस एड़ जरूर हो सकत तो कुछ चीजें ये मिसीन लगती है, बट अवराल एज़ पैकेज की बात करूँ जिस तरह से गाड़ी का डिजाइन है, परफॉर्मेंस है और जिस तरह से इसके नौइस लेवल्स पहले से इंप्रूव होए है, पावर डिलिवरी भी पहले से बहतर देखने को मिलती है, तो अगर आप इन पॉइंट्स को मद्दे नजर रखते हुए कोई प्रीमियम लग्शुरी बीजल गाड़ी लेने का विचार बना रहा थी तो मुझे लगता है, उसके इसाब से ये मसलीज बेंस जील सी कुटिडी एक अच्छा पैकेज आपके लिए बन सकते हैं प्रीमियम लेखते हैं